धन्यवाद दोस्तों, मैं Shyam Dhar Bind. आज हम आप सबको फोकस दूरी एफ तथा वक्रता त्रिज्या आर में संबंध बताएंगे। फोकस दूरी एफ तथा वक्रता त्रिज्या आर में संबंध बताएंगे, अर्थात एफ बराबर आर बाई टू का निगमन कि, और वो भी अवतल दर्पण के लिए। यह फार्मूला गोलीय दर्पण से संबंधित है। गोलीय दर्पण आप सब जानते हैं कि दो प्रकार का होता है, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। यानी कि फोकस दूरी तथा वक्रता त्रिज्या में संबंध बताएंगे, वो भी यह बराबर आर बाई टू होता है। और वह निगमन हम आज अवतल दर्पण के लिए करेंगे। किसके लिए करेंगे? अवतल दर्पण के लिए करेंगे। अब देखिए, सर्वप्रथम हम क्या बनाएंगे? अवतल दर्पण बनाएंगे। अवतल दर्पण बनाएंगे। अब देखिए, अवतल दर्पण यानी कि सर्वप्रथम है हम दर्पण बनाएंगे, अवतल दर्पण। यह तो एक क्या हुआ, कांच का एक खोखला गोला का कोनो कटा हुआ पार्ट है। जब हमेशा पॉलिश किया जाता है दाएं साइड से, हमेशा पॉलिश दर्पण भाई जो कांच होता है उसके दाएं साइड पर पॉलिश करना चाहिए, दाएं तरफ। और क्यों किया जाता है? क्योंकि प्रकाश की किरणें हमेशा बाएं साइड से डाली जाती हैं, क्योंकि प्रकाश की किरणें हमेशा बाएं तरफ से डाली जाती हैं। अब देखिए, यह लाइन, इस लाइन का नाम है मुख्य अक्ष। जहां काटा है इस दर्पण को, इसको हम P से दर्शाते हैं। इसका वक्रता केंद्र को C से दर्शाया, फोकस को F से दर्शाया। अब यह पूरी व्यवस्था तैयार हो गई है। अब क्या करेंगे, मुख्य अक्ष इसका नाम रखा M one M two, M one, M one रखा, एम टू रखा, एम वन एम टू दर्पण का नाम रखा। अब देखिए, अब प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर गुजारेंगे। क्या करेंगे? मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश के किरण गुजारा, इसका भी नाम रखा ए बी। जब मुख्य अक्ष के समांतर किरण गुजारेंगे तो अवतल दर्पण से टकराने के बाद यह फोकस से होकर जाती है। कहाँ? फोकस से होकर जाती है। यह हो गया। जो प्रकाश किरण गई उसका नाम है आपतित किरण, जो टकरा कर लौटी उस किरण का नाम है परावर्तित किरण। यह एक अभिलंब खींचा, इसको हम अभिलंब कहते हैं, इसको हम अभिलंब कहते हैं। बस सिस्टम तैयार हुआ। यानी कि अगर आप दसवीं बारहवीं के स्टूडेंट हैं तो आपको लिखना चाहिए कितना, माना एम वन एम टू एक अवतल दर्पण है जिसका ध्रुव पी, फोकस एफ, वक्रता केंद्र सी है।
तथा मुख्य अक्ष के समांतर, इस लाइन को मुख्य अक्ष कहते हैं, मुख्य अक्ष के समांतर ए बी एक किरण गुजारा गया है। तो दर्पण से टकराने के बाद, टकराने के बाद परावर्तन का नियम लगा देंगे, बस इतना किया जाता है। यानी कि क्या लिखना है आपको, माना एम वन एम टू एक अवतल दर्पण है जिसका ध्रुव पी, फोकस एफ, वक्रता केंद्र सी है। जब प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर गुजारा जाता है तो परावर्तन के नियम से, परावर्तन के नियम से क्या करेंगे, परावर्तन के नियम से, परावर्तन के नियम से, परावर्तन के नियम से आप क्या करेंगे भाई, आप जानते हैं परावर्तन का नियम होता है आपतन कोण, आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण होता है। आपतन कोण, आपतन कोण हमेशा आपतित किरण और अभिलंब के बीच बनता है। यह आपतन कोण हुआ, इसको हम आपतन कोण कहते हैं। आपतन कोण कहा। परावर्तन कोण का मतलब परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच बना यह कोण परावर्तन कोण हुआ। आपतन कोण को आई से दर्शाया जाता है, परावर्तन कोण को आर से दर्शाया जाता है। यानी कि परावर्तन के नियम से आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण। आपतन कोण का मतलब कोण आई, परावर्तन कोण का मतलब कोण आर. कोण आई के जगह हम लिख सकते हैं ए बी सी, यानी कि कोण आई के जगह हम लिख सकते हैं कोण ए बी सी, और कोण आर के जगह हम लिख सकते हैं, कोण को हमेशा बीच में रखा जाता है, कक्षा नाइन्थ में बताया जाता है कोण। भाई अब देखिए हमें यह आर लिखना है, आर को लिखेंगे सी बी एफ, चाहे एफ बी सी, जो इच्छा है आपको, यानी कि कोण C B C B F लिखा, इसे समीकरण एक माना। अब देखिए एकांतर कोण से, एकांतर कोण से, एकांतर कोण से, एकांतर कोण का मतलब अगर दो ठनी समांतर रेखा है उसको कोई तिर्यक रेखा काटती है तो यह कोण बराबर यह कोण, यह दो ही, दो कोई समांतर रेखा है कोई तिर्यक रेखा काटती है तो ई कोण बराबर ई कोण, एकांतर कोण का रूल है। ऐसे ही सवाल में एकांतर कोण से, एकांतर कोण से कोण ए बी सी यानी कि ई कोण बराबर ई कोण होगा, यह कोण बराबर यह कोण होगा। एकांतर कोण का रूल यानी कि कोण ए बी सी बराबर बी सी एफ, कोण बी सी एफ। समीकरण नंबर दो, समीकरण नंबर दो, समीकरण एक दो आप देख रहे हैं बायां पक्ष बराबर है तो दायां पक्ष बराबर होगा। समीकरण एक दो का तुलना करने पर, तुलना करने पर, तुलना करने का मतलब इनका बायां पक्ष बराबर तो दायां पक्ष बराबर होगा। जैसे मार्केट में आप गए, एक किलो टमाटर खरीदे, एक किलो मिर्चा खरीदे, तब एक किलो बाट जो अगर उठाकर दूर रख देंगे, टमाटर और मिर्चा तौलेंगे तो बराबर ही रहेगा। ऐसे सवाल में भी इनका बायां पक्ष बराबर है तो दायां पक्ष बराबर ही रहेगा। कोण सी बी एफ बराबर कोण बी सी एफ। कक्षा नाइन्थ में बताया गया था। अब देखिए इसी त्रिभुज में, यानी कि कुल मिलाकर B C F, B C F में यहाँ पर भी बी सी एफ है, यहाँ पर B C, B C F है। कहने, कहने का मतलब इसी त्रिभुज में, अग, इसी त्रिभुज में कोण बराबर त भुजा बराबर, यह सूत्र होता है। कोण क्या, बी के सामने कोण इसमें दर्शाया गया है, सी के सामने कोण, जो बीच में रहता है उसी को कोण कहा जाता है। यानी कोण C B F, C B F का मतलब कोण बी के सामने कौन भुजा आ रहा है। देखिए इधर कोण बी, बी या देखिए कोण बी यहाँ दे सी बी एफ यानी कि सी एफ आ रहा है, इसके जगह हम सी एफ लिखा। B C F, B C F का मतलब बी एफ हम लिखे, यानी कि इस कोण बराबर क्या आ रहा है, देखिए इस कोण बी सी एफ के जगह कौन भुजा आ रहा है, बी एफ, या कोण के सामने, कोण सी के सामने कौन भुजा है, देखिए बी एफ है, इसीलिए बी एफ लिखा, बी एफ लिखा। अब देखिए B F C, B F, B F इधर, इधर हमें जरूरत नहीं, क्यों जरूरत नहीं, पी और एफ के बीच की दूरी को स्मॉल एफ कहा जाता है, सी और पी के बीच की दूरी को आर कहा जाता है। हमें तो एफ भाई एफ और आर की जरूरत है, या और यहाँ पर जाकर बी एफ ऊपर चला गया है। इसके लिए वैज्ञानिकों ने जुगाड़ बताया, यह किसके लिए लागू है, यदि दर्पण का द्वारक छोटा हो तो, यदि यानी कि कहने का मतलब यदि दर्पण का द्वारक छोटा रहेगा तो बी पी के निकट होगा। यदि दर्पण का द्वारक, यह द्वारक है, अगर यह छोटा हो गया तो बी व बी बिंदु बी पी के बहुत निकट होगा, यानी कि बी पी पर आ जाएगा, तब बी एफ और पी एफ आपस में बराबर हो जाएगा। यहाँ पर लिख देना चाहिए यदि, यदि दर्पण का द्वारक, दर्पण का द्वारक छोटा हो तो जब दर्पण का द्वारक छोटा हो तो इसे समीकरण एक माना हम, समीकरण दो तीन भाई दो ठिनी मान चुके थे, इसे हम तीसरा मान लिया समीकरण तीन। अब देखिए यदि दर्पण का द्वारक छोटा हो तो, यदि दर्पण का द्वारक छोटा हो तो, यदि दर्पण का द्वारक छोटा हो तो क्या करेंगे, दर्पण का द्वारक छोटा रहेगा तो बी एकदम पी के निकट रहेगा। जब बी समझ लीजिए पी पर आ जाएगा, बी एफ और पी एफ बराबर ही रहेगा, यानी कि बी एफ और पी एफ कहने का मतलब जितना पी एफ रहेगा उतना बी एफ रहेगा। समीकरण इसे चार माना। किसी को दिक्कत, किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए। कब? जब बी एकदम पी पर आ जाएगा, जितना बी एफ उतना पी एफ, यानी पी एफ बराबर बी एफ हो जाएगा। वही चीज लिखिए। अब समीकरण तीन और चार से, समीकरण तीन चार से, समीकरण तीन चार से देख रहे हैं दायां पक्ष बराबर तो बायां पक्ष बराबर, जैसे अभी हमने सब्जी वाला उदाहरण दिया, यानी कि इनका जब दायां पक्ष बराबर तो बायां पक्ष बराबर होगा। कहने का मतलब सी एफ बराबर पी एफ, सी एफ बराबर सी एफ बराबर पी एफ होगा, सी एफ बराबर पी एफ। अब देखिए सी एफ और पी एफ, पी एफ को हम तो लिख सकते हैं स्मॉल एफ, लेकिन सी एफ को कुछ नहीं लिख सकते। लेकिन कहीं अगर सी एफ में पी एफ जुट जाए तो काम बन जाएगा। अगर सी एफ में, इसी सी एफ में पी एफ अगर जुट जाए तो हम पी सी लिख सकते हैं। इसीलिए दोनों पक्षों में पी एफ जोड़ने पर, देखिए दोनों पक्षों में पी एफ जोड़ने पर, जोड़ने पर जोड़ क्यों रहे हैं भाई? जोड़ इसलिए रहे हैं जिससे सी एफ को हम कुछ दूरी नहीं लिख सकते हैं, न आर लिख सकते हैं न भाई एफ लिख सकते हैं। इसीलिए आर कब लिखेंगे, लिखेंगे जब पी एफ और सी एफ जुटा रहेगा तब। इसीलिए दोनों पक्षों में पी एफ जोड़ने पर, जब पी एफ हमने दोनों पक्षों में जोड़ा तब सी एफ धन पी एफ इसमें जोड़ा और एक पी एफ तो इस साइड है ही, एक पी एफ हमने और जोड़ा। अब देखिए चित्र के अनुसार से सी एफ और पी एफ को हम पी सी लिख सकते हैं। इतने दोनों को हम लिख सकते हैं क्या भाई, पी सी लिखा। अब देखिए एक पी एफ यहाँ है, एक पी एफ यहाँ है, टू पी एफ होगा, टू पी एफ होगा। अब देखिए चूंकि पी सी, चूंकि पी सी, पी सी बराबर पी सी बराबर हमेशा कहा जाता है कि दर्पण के बाईं ओर दूरी जो ली जाती है ऋणात्मक, दाईं ओर क्या ली जाती है धनात्मक। और पी सी बराबर यानी कि होगा ऋण आर, क्या होगा ऋण आर. और ऐसे ही पी एफ ये भी दर्पण के देखें ध्रुव के बाईं ओर है, दाईं ओर धनात्मक, बाईं ओर ऋणात्मक, यानी कि पी एफ, पी एफ बराबर ऋण एफ। किसी को दिक्कत नहीं? दिक्कत है। आगे बढ़े हम, देखिए इधर यह मान इसमें रखा, पीसी की जगह स्मॉल are रखा और माइनस are, और इधर टू अपने जग, जगह है, पी एफ के जगह, पी एफ के जगह माइनस एफ। जब माइनस एफ रखेंगे, माइनस एफ, माइनस से माइनस कैंसिल, are बराबर हुआ टू एफ। अब तिरिया गुणा करेंगे तो दो बटे में आ जाएगा, आर का बटा दो होगा, इसीलिए इसे लिख सकते हैं एफ बराबर आर बाई टू। यह हुआ आपका निगमन। फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में यही संबंध है, फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में यही संबंध है। बस अगले दिन आपको उत्तल दर्पण के लिए फोकस दूरी तथा वक्रता त्रिज्या में संबंध बताया जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। धन्यवाद भाई।